Hi friends, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. और आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही प्यारी सी party wear one piece long top और ये बनाना बहुत ही आसान है और इसमें मैंने बहुत जल्दी से ये छोटी सी वीडियो बनाई है आप लोगों के लिए। और ये अश्मिता एक मेरी सब्सक्राइबर है, उनकी डिमांड पे बनाई। और इसके बॉटम पे मैंने फिनिशिंग जो की है वो कपड़े से की है, प्लेन कॉटन से, और नेक पे भी प्लेन कॉटन से मैंने फिनिशिंग की है और आस्तीन पे भी मैंने प्लेन कॉटन से फिनिशिंग की है। इस तरीके के कपड़े में इसी तरीके से कपड़े को पलट के फिनिशिंग की जाती है। और मैंने जो फैब्रिक की विड्थ ली थी 1.5 इंच की थी और उसको फिर मैंने सीधी तरफ स्टिच करके और फिर रॉन्ग साइड पे मैंने इसको पलट दिया है। और वीडियो को पूरा वॉच किएगा और अगर मेरे वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। And don't forget to press the bell icon for new videos notification. और इस तरीके का जब आप फैब्रिक लें तो ये ध्यान दें, उसको बैक साइड से देख लें, क्योंकि मैंने जब लिया था तो ये मैंने बैक साइड से नहीं देखा था और बहुत ख़राब था, जिसकी वजह से ये हुआ कि इसके तारे जो हैं मेरे कहीं कहीं से निकल गए। लेकिन मुझे आपको दिखाना था और मैं फैब्रिक भी ले चुकी थी और वो रिटर्न भी नहीं होता, तो फिर मैंने उसी पर कटिंग करके स्टिच किया है। और ए लाइन की कुर्ती की कटिंग ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड है, बहुत वीडियोस हैं उस पर, आप देख लीजिएगा कटिंग वहाँ से। और इसके सिंपल से कटिंग है, इसको मैंने सूट पे सूट रख के इसको कट किया है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, इसके लिए मैंने फैब्रिक जो है 1.5 मीटर फैब्रिक लिया है और इसकी विड्थ ज़्यादा होती है, 60 इंच का पन्ना था तो इसलिए ये 1.5 मीटर में आराम से हो गया। और इसके दोनों साइड पे थोड़ा थोड़ा सा खाली होता है, वो भी निकलने के बाद इसमें आराम से आपकी फुल स्लीव के साथ बन जाएगा। सबसे पहले मैं कपड़े को बिछा लूँगी फोर फोल्ड में इस तरीके से बिछा के, और उसके बाद ये ए लाइन कुर्ती मैंने पहले भी स्टिच किया था और इसकी वीडियो मेरे चैनल पे है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। इसके ऊपर जस्ट मैंने रख के और ऊपर से हाफ इंच इतना लेते हुए कट करना है और जो शोल्डर लाइन है उससे बढ़ाते हुए हाफ इंच इतना रखते हुए हमें कटिंग कर लेना है। सूट पे सूट रख के कटिंग करना बहुत इजी होता है, स्पेशली ये बिगनर्स देख लें तो इस तरीके से अगर आपको मेजरमेंट से नहीं आता और साइड से इस तरीके से एक से डेढ़ इंच का मार्जिन रखते हुए हमें स्टिच करना है। और ये हिप से थोड़ा फिटेड है तो इसलिए नीचे से हमने कम मार्जिन लिया है और ये स्ट्रेचेबल कपड़ा है। और इसकी कटिंग देख सकते हैं आप, फटाफट से हो गई है। और स्लीव्स में को हमने जो है फोर फोल्ड बिछाया है और ओपन साइड से थ्री इंच पे इस तरीके से हमें डाउन में स्लीव्स कट कर लेना है। और मैंने ए लाइन की कुर्ती की कटिंग ऑलरेडी अपलोड किया है, वहाँ से देख लीजिएगा। और ये मैंने बस छोटी सी वीडियो बनाई थी जिसमें मुझे आपको बताना था कि इस तरीके के कपड़े की कटिंग कैसे की जाए और इसको स्टिच कैसे करते हैं। ये नॉर्मल मशीन पे भी स्टिच हो जाता है, कोई मुश्किल काम नहीं है, बस इसमें सुई का आपको ध्यान देना होता है और स्टिच थोड़ी सी लूज़ ही रखनी होती है, ज़्यादा टाइट करेंगे तो धागा टूट जाएगा। और इस तरीके से फिर हम आर्म होल नाप रहे हैं, ये देख सकते हैं इस तरीके से ये स्लीव्स मेरी एग्जैक्ट मेजरमेंट की कट हुई है। और फिर इसकी कटिंग के बाद हमने जो है इसका एक साइड का शोल्डर जोड़ लिया था, क्योंकि इस तरीके के फैब्रिक में जो है नेक अलग से नहीं बनाते कपड़े पे। इस तरीके से ये मैंने डेढ़ इंच की पट्टी ली है, उसको डबल फोल्ड किया है और एक साइड का हमने शोल्डर जोड़ लिया है और इस तरीके से राइट साइड पे रखते हुए हमें स्टिच करना है। और फिर स्टिच करने के बाद शोल्डर जोड़ लेंगे और फिर हम इसका नेक पलट लेंगे। तो इस तरीके से हमें नेक की फिनिशिंग करनी है और बॉटम और आस्तीन की फिनिशिंग मैंने बता दिया है किस तरीके से आपको डेढ़ इंच की पट्टी जोड़ते हुए और उसको फिर हमें उल्टे साइड पे पलट के स्टिच कर लेना है। और अगर लाइनिंग की मैं बात करूं तो आप इस तरीके की फैब्रिक में सिर्फ लाइक्रा की ही लाइनिंग जाती है, लेकिन मेरे एरिया में अवेलेबल नहीं था। और लाइक्रा की फैब्रिक जो होती है स्ट्रेचेबल होती है तो वो इसमें चल जाएगी, मगर अगर आप कॉटन की लाइनिंग लगाएंगे तो ये स्ट्रेचेबल है, कॉटन स्ट्रेचेबल नहीं होता तो बड़ा वो अजीब सी फिटिंग आएगी, वो सही नहीं बैठेगा। इसलिए मैंने इसको विदाउट लाइनिंग स्टिच किया है। अगर आपकी तरफ लाइक्रा की लाइनिंग अवेलेबल है तो आप लाइक्रा की लाइनिंग ज़रूर लगाएं, पहले लाइनिंग कट करें उसके बाद आप ये फैब्रिक कट करें। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी, पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching.